हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो में हम Psychology के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं बताने वाला, डायरेक्ट जो क्वेश्चन टू आंसर आपको मैं बता रहा हूँ। एमसीक्यू है, आप ऑप्शन आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, आपकी स्क्रीन के ऊपर दिए गए हैं। थोड़े जो है समय का अभाव है मेरे पास, इसलिए ज़्यादा एक्सप्लेन मैं आपको नहीं करूँगा। बस डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर देखते हैं ताकि कम से कम समय में आपको अच्छे से अच्छा मटीरियल और आपके अधिक उपयोगी आपको सामग्री उपलब्ध करवाई जा सके। चलिए बात करते हैं प्राचीन अनुभव यानी कि क्लासिकल कंडीशनिंग की बात की गई है। क्लासिकल कंडीशनिंग का सर्वप्रथम अध्ययन किसने किया? तो ये क्लासिकल कंडीशनिंग किसने दी थी? ये आईपी पेवलो ने दी थी। ये मैंने थ्योरी वाली वीडियो में आपको बताया है। आप जो है वीडियो फिर से देख लेना अगर आपको ज़्यादा जल्दी है समझ नहीं आ रहा है। अनुबंध क्या है? अनुबंध यानी कि कंडीशनिंग, क्लासिकल कंडीशनिंग यानी क्लासिकल प्राचीन अनुभव, या फिर आप इसको कहेंगे, अभी फर्स्ट क्वेश्चन में आपने देखा प्राचीन अनुबंध, अनुबंध से यही क्वेश्चन पूछा है कि अनुबंध क्या है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अनुबंध क्या है? अनुबंध है आपका साहचर्य स्थापित करना, तो ये आपका है अनुबंध। माफ़ कीजिए थोड़ा सा ये बैक हो गया था, आपको आई होप अब अच्छे से दिख रहा होगा। तो ये आपका फर्स्ट सही होगा। आगे देखते हैं हम, आगे है आपके पास पूर्व में सीखी गई सामग्री यदि बाद में बाद में से की गई सामग्री सीखने में अवरोध पैदा करे तो इसे क्या कहेंगे? इसे कहेंगे पूर्वमुखी अध्ययन। इस क्वेश्चन को आप फिर से पढ़ लीजिएगा और उसके बाद आप इसको आराम से समझ लीजिएगा। अगर कोई आपकी पहले जो सीखी हुई चीज़ है वही अगर नई चीज़ को सीखने में प्रॉब्लम करती है, अवरोध पैदा अवरोध पैदा करती है, तो वो क्या कहलाएगा? पूर्वमुखी अधिगम। साथ ही अगर आप इंग्लिश मीडियम है तो आपको जो है ज़्यादा परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, आपके लिए भी इंग्लिश मीडियम में ये क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा जल्दी से जल्दी। अभी जो है वीडियो कंटिन्यू रखनी थी इसलिए आपको जो है ये मटेरियल प्रोवाइड करवा रहा हूँ। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है आपके पास, बच्चों द्वारा झूठ बोलने पर उनकी पिटाई कर देना किस प्रकार का अनुबंध है? तो अनुबंध किस प्रकार का है? तो यह दंड परीक्षण आपके पास ऑप्शन जो सी दिया है यानी कि स बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे है आपके पास, इसको आप छोड़ दीजिए। अच्छा, इसको भी आप देख लीजिए, इसमें क्या है आपकी जितनी भी क्लासिकल कंडीशनिंग आपकी होगी, ऑपरेंट कंडीशनिंग आपकी होगी, ट्रायल एंड एरर होगी, इसमें ये बताया है कि किसने किसके ऊपर प्रयोग किया था, इसमें ये चीज़ बताई गई है। जैसे कि आईपी पेवलो ने क्लासिकल कंडीशनिंग में किसके ऊपर जो है एक्सपेरिमेंट किया था, एक डॉग के ऊपर किया था। उसी तरह स्किनर ने किसने किया था, ऑपरेंट कंडीशनिंग की बात की गई है एक चूहे के ऊपर। उसी तरह ट्रायल एंड एरर थ्योरी जो थॉर्नडाइक द्वारा दी गई उसमें प्रयोग किया गया था एक बिल्ली पे। लास्ट में आपके पास ऑप्शन दिया है कोहलर बिल्ली, तो कोहलर ने किस पे किया था, वर्दिमर, कोहलर, कोफा, इन तीनों ने किस पे किया था, तो इन्होंने किया था एक चिंपैंजी पे। तो ये इनसाइट थ्योरी से संबंधित है, गेस्टाल्टवादी विचारधारा के ये है। तो ऑप्शन जो डी है ये आपके जो है बिल्कुल इसमें गलत हो जाएगा, क्योंकि कोहलर ने बिल्ली को नहीं बल्कि एक सुल्तान नामक चिंपैंजी पे किया था, जो कि मैंने आपको लास्ट जितनी भी Psychology की वीडियो है मैक्सिमम वीडियो में आपको ये रिपीट क्वेश्चन होता हुआ दिख जाएगा।
घंटी बजने पर दरवाज़ा खोलना किस प्रकार का व्यवहार है? देखिए, घंटी बजने पर दरवाज़ा खोलना किस प्रकार का व्यवहार है, ये आपका ऑपरेंट आपका जो है बिहेवियर में आएगा। तो ऑप्शन जो बी है ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। I hope आपको ये आराम से अभी थ्योरी आपको मैंने डिटेल में नहीं करवाई है, जब आपको डिटेल में करवाऊंगा इस तरह के जितने क्वेश्चन है आपको ऑटोमेटिक ये आपको आ जाएंगे। पुनर्बलन सिद्धांत किस श्रेणी में आता है? तो पुनर्बलन का जो सिद्धांत है यानी कि रीइंफोर्समेंट थ्योरी की बात की गई है, इंग्लिश वालों को अगर ये हिंदी में नहीं समझ आ रहा है, रीइंफोर्समेंट थ्योरी की बात की गई, रीइंफोर्समेंट थ्योरी आपकी जो है किस श्रेणी में आएगी? तो साहचर्य जो आपका सिद्धांत है, ऑप्शन जो इसमें सी है ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला आपके पास सर्वप्रथम शिक्षण मशीन का प्रतिपादन किया, तो किसने किया था? सर्वप्रथम शिक्षण मशीन का जो प्रतिपादन किया ये किया था आपके स्किनर ने। ऑप्शन जो बी है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके पास, अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को सीखना या अधिगम कहते हैं, यह परिभाषा है। तो ये एक जो है आपकी डेफिनेशन है या परिभाषा कहिए इसको, तो ये किसने दी थी? तो ये दी थी आपकी गेट्स ने। हो सके याद रह सकता है तो रख लीजिएगा, बाकी इंपॉर्टेंट तो आपका नहीं है। हो सकता है सीटेट के एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीखना आदतों, ज्ञान व अभिवृत्तियों का अर्जन है, यह परिभाषा दी है, किसने दी है? ये दी है क्रो एंड क्रो ने। इस तरह की आपकी डेफिनेशन, इस तरह की जितनी भी आपकी परिभाषा है ये आपकी क्रो एंड क्रो से रिलेटेड जितनी भी है इंपॉर्टेंट हो जाती है, अगर हो सके तो याद रख लीजिएगा। अगला प्रश्न है आपके पास, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है। एक मदारी बंदर को भोजन इत्यादि के साथ विभिन्न कर्तव्यों का परीक्षण देता है। कुछ दिन बाद वह बंदर बिना भोजन ही कुशलतापूर्वक कर्तव्य करने लगता है। यह अधिगम सिद्धांत है, तो ये किसका है? तो ये आपका शास्त्रीय अनुबंध है, यानी कि क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी से रिलेटेड है। ऑप्शन जिसमें बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। थॉर्नडाइक ने अपने प्रयोग के आधार पर सीखने के कितने मुख्य नियम प्रदान किए हैं? तो ये आपके लिए क्वेश्चन है। तो कितने किए हैं? तीन किए हैं। कौन कौन से किए हैं? अगर आप में से जो पुराने स्टूडेंट है, लास्ट जो मेरे साथ जुड़े थे लास्ट डेट के लिए, उन सभी को मैंने ये बार बार करवाया है। जो भी है अगर आप चाहे तो आप कमेंट कर सकते हैं, अगर आपको मैंने बताया है तो आप बता भी सकते हैं ताकि दूसरे बच्चों को भी यह पता चल सके। बाकी जब मैं डिटेल में करवाऊंगा इसको मैं फिर से करवा दूंगा। सफलता से बढ़कर कोई पुरस्कार नहीं, यह थॉर्नडाइक के किस नियम पर लागू होने वाली स्थिति है? तो ये प्रभाव का नियम बताता है। ऑप्शन जो आपके पास सी दिया है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेशक इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। अच्छी आदतों के निर्माण में सहायक सिद्धांत है, तो अच्छी आदतों का निर्माण करना है कौन सा जो है सिद्धांत सहायक है? तो ये आपका शास्त्रीय अनुबंध का सिद्धांत है, जो कि आईपी पेवलो द्वारा यानी कि क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी है, जिसमें एक डॉग पे जो है आपका एक्सपेरिमेंट किया गया था। तो ये अच्छी आदतों के निर्माण में सहायक है आपका क्लासिकल कंडीशनिंग। तो ऑप्शन जो बी है ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
आज का आपका अंतिम प्रश्न रहने वाला, धीमी गति से सीखने वाले बालकों हेतु अधिक उपयोगी सिद्धांत है। तो धीमी गति से सीखने वाले बालकों हेतु अधिक जो है उपयोगी सिद्धांत कौन सा है? तो ये है आपका थॉर्नडाइक का सिद्धांत। थॉर्नडाइक का इसमें सिद्धांत नहीं है, ये आपका थॉर्नडाइक इसमें नाम दिया है, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये कौन सा है? तो आपके ट्रायल एंड एरर थ्योरी किसने दी थी? ये दी थी थॉर्नडाइक ने। यानी कि प्रयास और भूल और भूल और प्रयास का सिद्धांत, या प्रयत्न और भूल का सिद्धांत भी कहेंगे इसको, या सूझबूझ का सिद्धांत भी इसको कई जगह के, सूझबूझ का सिद्धांत तो आपका इनसाइट थ्योरी में आएगा, आपको इसको कहेंगे प्रयास और भूल का सिद्धांत, यानी कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी। बार बार जो है भूल करे, भूल के साथ साथ जो है धीरे धीरे क्या है प्रयास करते रहे, और धीरे धीरे क्या होता है कि अपनी जो गलतियां उसमें कम होने लगती है। तो ये किसने दिया था? ये थॉर्नडाइक ने दिया था, ट्रायल एंड एरर थ्योरी। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप चाहें तो उसको भी आप लिख सकते हैं। बाकी आज की वीडियो हम यहीं करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। मेरे साथ बने रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।